Hello everyone, welcome to Allrounder Siblings. आज हम पढ़ेंगे ICSE board class eight geography chapter number eight हमने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था, India climate, natural vegetation and wildlife. इसके टू पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, ये पार्ट थर्ड है। लास्ट पार्ट में हमने NATURAL VEGETATION पढ़ा था, इंडिया का NATURAL VEGETATION है और फाइव टाइप्स ऑफ वेजिटेशन हमने देखा कि इंडिया में पाए जाते हैं, वो सभी वेजिटेशन के टाइप्स हमने पढ़े, उसमें कौन-कौन से टाइप के, अ, आपके ट्रीज एंड प्लांट्स पाए जाते हैं वो सभी हमने देखे थे। तो अब ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है जिसमें हम WILDLIFE के बारे में पढ़ें-, पढ़ेंगे और उसके बाद हम इस चैप्टर के एक्सरसाइजेस करेंगे एंड देन लेक्चर में हम करेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स, जिसके साथ हमारे चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। WILDLIFE के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। Indian forest are home to a variety of wildlife. जो इंडिया के फॉरेस्ट हैं, भारतीय जंगल हैं, वो घर हैं बहुत सारे जंगली जीवों के लिए। The tiger, India's national animal, is found in many parts of the country. Tiger आप सभी को पता है इंडिया का नेशनल एनिमल है, वो कंट्री के बहुत सारे पार्ट्स में पाया जाता है। The Sundarbans are the homes of majestic Bengal tiger. Sundarban जो है वो घर है बंगाल टाइगर के लिए, जो बंगाल का टाइगर है उसके लिए सुंदरबन घर है, वहाँ पर उस वाले सुंदरबंस में बंगाल टाइगर पाए जाते हैं। The common leopard is found in forest all over India. जो कॉमन लेपर्ड है, है ना, लेपर्ड जो होता है, नॉर्मल लेपर्ड जो होता है वो पाया जाता है फॉरेस्ट में। पूरे इंडिया में जितने फॉरेस्ट हैं सभी हर जगह पर ज़्यादातर लेपर्ड देखा जाता है। बट दी स्नो लेपर्ड, ये तो कॉमन लेपर्ड की बात थी, लेकिन जो स्नो लेपर्ड है it lives only in the Himalayas, वो हिमालयाज में ही रहता है। The Asiatic lion is found mainly in the Gir national park in Gujarat. और जो एशियाटिक लायन है वो आपका गुजरात में जो गिर नेशनल पार्क है वहीं पर पाया जाता है। Elephants are common in the forest of peninsular India. Peninsular India के फॉरेस्ट में एलिफेंट्स ज़्यादातर देखे जाते हैं। They are also found in Assam and West Bengal. Elephants आपके असम और वेस्ट बंगाल में भी देखे जाते हैं। The Indian rhinoceros, a protected animal, is found in Assam and West Bengal. Indian rhinoceros जो एक प्रोटेक्टेड एनिमल है वो भी असम और वेस्ट बंगाल में पाया जाता है। दी गौर, जिसे हम इंडियन बिसन बोलते हैं, it he is found in the north and south India. North and south India में भी ये पाया जाता है। The red panda and the ibex are found in the Himalayan forest. Red panda और इबेक्स आपके हिमालयन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। The wild yak is found in the Ladakh region. Ladakh जो एरिया है वहाँ पर वाइल्ड याक पाया जाता है। बिसाइड्स दीज, इनके अलावा many animals are found in various parts of the country. बहुत सारे एनिमल्स पाए जाते हैं कंट्री के बहुत सारे पार्ट्स में। दीज इंक्लूड्स, और कौन से एनिमल्स हैं, जैसे आपकी bears, monkeys, wolves, jackals, deer, antelopes. Antelopes हो गए जैसे नील गाय and the black buck, blue bull और ब्लैक बक, ब्लू बुल यानी नील गाय। ठीक है, India has also a variety of reptiles. India के पास बहुत सारी वेराइटी में रेप्टाइल्स भी पाए जाते हैं। अमंग दीज आर, इन रेप्टाइल्स में आपके स्नेक्स जैसे कोबरा, बहुत सारी टाइप के लिजार्ड्स और टर्टल्स भी पाए जाते हैं एंड क्रोकोडाइलियंस, क्रोकोडाइलियंस भी पाए जाते हैं। जैसे क्रोकोडाइलियंस होते हैं क्रोकोडाइल लाइक क्रिएचर्स होते हैं, मतलब क्रोकोडाइल नहीं होते बट उसके जैसे दिखने वाले क्रिएचर्स होते हैं, जैसे ब्लंट नोज्ड मगर एंड लॉन्ग नोज्ड घड़िया, घड़ियाल।
ये आपके क्रोकोडाइलियंस में आते हैं। More than a thousand species of birds are also found in India. India में हज़ारों से भी ज़्यादा टाइप की बर्ड्स पाई जाती हैं, जैसे आपके parrots, kingfishers, storks, barbets, hawks, owls और भी बहुत सारी बर्ड्स हैं जो इंडिया में पाई जाती हैं। The peacock is India's national bird. India की नेशनल बर्ड पिकॉक है। Many species of birds, specially various types of ducks, migrate to India from cold countries during winter. बहुत सारी बर्ड्स की स्पीशीज़ तो आपकी ऐसी हैं, स्पेशली बहुत सारी टाइप की डक्स हैं जो आपके इंडिया से माइग्रेट होती हैं। इंडिया से वो जब सर्दियों का मौसम आता है तो वो दूसरी कोल्डर कंट्रीज़ में चली जाती हैं, ठीक है। तो ये है आपका वाइल्ड लाइफ के बारे में हम पढ़ते हैं। Protecting wildlife, wildlife को भी प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है। जैसे हमने फॉरेस्ट के बारे में पढ़ा था, NATURAL VEGETATION को प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है, ऐसी वाइल्ड लाइफ को भी प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। Animals and birds are part of our country's natural heritage. हमारी कंट्री की जो नेचुरल हेरिटेज है उसे प्रोटेक्ट करने में एनिमल्स और बर्ड्स को भी हमें प्रोटेक्ट करना है, उस क्योंकि ये एनिमल्स और बर्ड्स भी हमारी कंट्री के नेचुरल हेरिटेज में आती हैं, ठीक है। Unfortunately owing to hunting and deforestation, hunting और डिफॉरेस्टेशन करने की वजह से most of the wild animals of India rapidly declining in number. बहुत सारे आपके जो वाइल्ड एनिमल्स हैं इंडिया के वो जल्दी जल्दी डिक्लाइन हो रहे हैं, यानी कि उनका नंबर कम होता जा रहा है। मैनी आर फेसिंग एक्सटिंक्शन, और बहुत सारे एनिमल्स और बहुत सारी बर्ड्स तो आपकी लुप्त होती जा रही है, एक्सटिंक्ट होती जा रही हैं, गायब होती जा रही हैं। To protect wildlife, wildlife को प्रोटेक्ट करने के लिए many national parks, wildlife sanctuaries and bird sanctuaries have been set up all over India. Wildlife को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत सारे national parks, wildlife sanctuaries and bird sanctuaries भी सेटअप करी गई हैं पूरे इंडिया में। The parks and sanctuaries provide animals with protection and a natural environment in which they can thrive. Parks और सेंचुरीज क्या करती हैं, वो एनिमल्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं ताकि कोई हंटिंग वगैरह ना कर सके उनकी, उन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। एक नेचुरल एनवायरनमेंट, ऐसा एनवायरनमेंट उन्हें प्रोवाइड करती हैं ये पार्क्स और सेंचुरीज, जो ताकि ये जो एनिमल्स और बर्ड्स हैं वो उस एरिया में रह सकें, जैसा एनवायरनमेंट उन्हें चाहिए ऐसा एनवायरनमेंट उन्हें वहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। They also give people the opportunity to see these animals and birds in the wild. और ये पार्क्स और सेंचुरीज़ में ये भी हमें अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, ये भी चांस मिल जाता है कि लोग जो हैं ये इन वाइल्ड एनिमल्स और बर्ड्स को देख सकें। इन दिस वे, इस तरीके से क्या होता है, they help increase awareness about wildlife. ठीक है, लोग देखेंगे तो क्या होगा, लोगों में जागरूकता फैलेगी कि वाइल्ड लाइफ के बारे में कि उन्हें जानना है और उन्हें प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए। Some areas which are outstanding in, कुछ एरियाज हैं जो आउटस्टैंडिंग हैं किस चीज़ में। अब पहले ये देखिए आप, इंडियन राइनोसोरस जो होता है वो वन हॉर्न होता है, उसका एक ही सींग होता है, ठीक है। आगे बोल रहा है some areas which are outstanding in the diversity of their vegetation wildlife have been identified as biosphere reserves. कुछ एरियाज इंडिया में ऐसे हैं जहाँ पर वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ बहुत सारी है, तो उन एरियाज को बायोस्फीयर रिजर्व्स बोला जाता है। With in these reserves, in reserves में एंटायर इकोसिस्टम्स आर प्रोटेक्टेड, पूरे जितने भी इकोसिस्टम्स होते हैं ना वहाँ पर उन्हें प्रोटेक्ट किया जाता है, जितने भी वाइल्ड लाइफ है वेजिटेशन उन्हें प्रोटेक्ट किया जाता है। इन 1973, 1973 में project tiger was launch to save the tiger population in India.
1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था, जिसमें इंडिया में टाइगर की पॉपुलेशन को सेव किया गया था इस पूरे प्रोजेक्ट में। Several tiger reserves have been set up under this project. इस प्रोजेक्ट में क्या किया, कैसे टाइगर्स को सेव किया, बहुत सारे टाइगर रिजर्व्स सेटअप किए गए इंडिया में। इन 1992, 1992 में क्या हुआ, project elephant was launched. Project elephant launch हुआ था to protect Asiatic elephant. Asiatic elephant को प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट लॉन्च हुआ था 1992 में। The wildlife institute of India at Dehradun trains people to protect and manage wildlife. Wildlife institute of India Dehradun में है ये जो इंस्टीट्यूट है, ये लोगों को ट्रेन करता है कि वाइल्ड लाइफ को हमें कैसे प्रोटेक्ट करना चाहिए और कैसे मैनेज करके चलना चाहिए। We can help protect wildlife by refusing to buy things made of ivory, animal horn, animal skin etcetera. हम वाइल्ड लाइफ को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं? जो चीज़ें आइवरी की है ना, एनिमल हॉर्न की, एनिमल स्किन की या एनिमल के जो भी पार्ट्स होते हैं उनको यूज़ करके बनाए जाते हैं जो चीज़ें, उन्हें हम रिफ्यूज़ करें, यानी कि उन चीज़ों को ना खरीदें, तो हम वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। This will prevent the killing of animals for these products. इससे क्या होगा, जो एनिमल्स हैं उन मतलब ये चीज़ें कब बनती हैं, एनिमल हॉर्न से कुछ बन रहा है, एनिमल की स्किन से कुछ बन रहा है, तो ये तभी तो बनती है जब उन एनिमल्स को मारा जाता है। तो जब हम उन चीज़ों को नहीं खरीदेंगे तो एनिमल्स को नहीं मारा जाएगा फिर, तो इससे हम वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इन इंडिया, इंडिया में first week of October is observed as wildlife week every year. India में अक्टूबर का जो पहला हफ्ता होता है, फर्स्ट वीक होता है, उसे हम वाइल्ड लाइफ वीक की तरह सेलिब्रेट करते हैं पूरा वीक, ठीक है, हर साल। ये देखिए आपको यहाँ पर मैप में क्या दिखाया हुआ है, इंडिया की वाइल्ड लाइफ दिखाई हुई है, ठीक है, जहाँ पर ये देखिए सिंबल्स के थ्रू दिखाया हुआ है। यहाँ पर बन रहे हैं तो ये tiger, lion, rhinoceros, elephant, peacock, Indian bison, crocodile, cobra, snow leopard, ibex, yak, deer, wild ass, biosphere reserve and major national park और सेंचुरीज। ये आपको मैप के थ्रू शो की हुई है यहाँ पर। ओके, तो गाइज ये चैप्टर आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। ये आपको यहाँ पर पिकॉक दिखाई है जो हमारी नेशनल बर्ड है, और ये है आपका ब्लू थ्रोटेड बारबेट, ठीक है, ये बारबेट पक्षी है जिसकी ब्लू थ्रोट होती है, यहाँ से ब्लू कलर का होता है, ठीक है। तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब हम करेंगे इस चैप्टर की एक्सरसाइजेज एंड नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। तो एक्सरसाइजेज में सबसे पहले आते हैं आपके fill in the blanks. Fill in the blanks हम करते हैं, जिसमें सबसे पहले in general India climate is of the dash type. अगर हम जनरली बात करें तो इंडिया का जो CLIMATE है वो किस टाइप का है, वो है आपका ट्रॉपिकल मानसून CLIMATE. क्या है, ट्रॉपिकल मानसून CLIMATE. नेक्स्ट है the cyclonic storms that cause winter rainfall in northern India are called. जो नॉर्थर्न इंडिया में साइक्लोनिक स्टॉर्म्स होते हैं जिसकी वजह से विंटर रेनफॉल होता है नॉर्थर्न इंडिया में, उन स्टॉर्म्स को हम क्या बोलते हैं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस। क्या बोलते हैं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस बोलते हैं। नेक्स्ट है low pressure zone develops over northern and north western India in the dash season. कौन से सीजन में एक लो प्रेशर जोन डेवलप हो जाता है पूरे northern and north western India में, तो वो है आपका समर सीजन। समर सीजन में आपका नॉर्थर्न और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में लो प्रेशर जोन डेवलप हो जाता है। तो गाइस राइटिंग पर मत जाना, थोड़ा सा मेस्ड अप है। Places on the dash side of the Western Ghats receive low rainfall. जो प्लेसेस आपके वेस्टर्न घाट्स पे कौन से प्लेसेस हैं जहाँ पर लो रेनफॉल होता है? तो लीवर्ड साइड बोलते हैं, जो रेन शेडो वाला एरिया होता है ना, जहाँ पर रेन नहीं आती है, तो उस एरिया को हम बोलते हैं leeward side of Western Ghats, यहाँ पर लो रेनफॉल होता है। The monsoon retreats from India during the months of dash and dash. India से जो मानसून रिट्रीट होता है वो कौन से मंथ्स में होता है? अक्टूबर एंड नवंबर के मंथ में होता है। Mahogany and cinchona are commercially important trees of the dash forest. Mahogany और सिंचोना कमर्शियली इंपॉर्टेंट ट्रीज हैं कौन से फॉरेस्ट में? एवरग्रीन फॉरेस्ट में। कौन से फॉरेस्ट में? एवरग्रीन फॉरेस्ट में। The dash tree is a kind of mangrove found in the Sundarbans. Sundarbans में एक ऐसा कौन सा मैनग्रोव ट्री है जो पाया जाता है? वो है आपका सुंदरी। सुंदरी ट्री पाया जाता है सुंदरबंस में। The loss of forest is called dash. Forest का लॉस होना उसे हम क्या बोलते हैं? Deforestation. The Asiatic lion is found in dash national park. Asiatic lion कौन से नेशनल पार्क में पाया जाता है? गिर नेशनल पार्क में। अभी पढ़ा था ना हमने। The dash and the dash are the types of antelopes found in India. ये दो टाइप ऑफ एंटीलोप पढ़े थे हमने इंडिया में जो पाए जाते हैं। कौन कौन से हैं? नील गाय एंड ब्लैक बक। नील गाय की जगह आप क्या लिख सकते हो? ब्लू बुल, है ना? क्या? Nilgai and black buck are the two types of antelopes found in India. अब हम करते हैं चूज दी करेक्ट ऑप्शंस, जिसमें सबसे पहला है Ooty, though close to the equator is cool because of its dash. Ooty equator के पास पड़ता है वो, लेकिन फिर भी ठंडा है। क्यों? Because of its heavy rainfall, high altitude, closeness to the sea और temperate latitude. Because of high altitude, क्योंकि इसका एल्टीट्यूड बहुत हाई है। The hot dry and dusty wind that blows over northern India in summer is called. जो हॉट ड्राई और डस्टी विंड होती है, जो गर्म सूखी और डस्टी यानी कि गंदी जो हवा चलती है जो पूरे नॉर्थन इंडिया में गर्मियों में फैलती है, उसे क्या बोलते हैं? काल बैसाखी, लू, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और अक्टूबर हीट। तो उसे हम बोलते हैं लू। क्या बोलते हैं? लू। नेक्स्ट है pick the incorrect statement. Incorrect statement आपको बतानी है कौन सी है। In winter a high pressure zone develops over northern India. In winter a low pressure zone develops over northern India. Northern India is colder in winter and hotter in summer than southern India is. Northern India has a higher annual range of temperature than southern India does. तो इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? In winter a low pressure zone develops over northern India. Winter में लो प्रेशर जोन थोड़ी डेवलप होता है, समर्स में लो प्रेशर जोन डेवलप होता है, हमने अभी फिल इन द ब्लैंक्स में भी पढ़ा था, है ना। तो ये आपकी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है the retreating monsoon blows from. Retreating monsoon जो होता है वो कहाँ से कहाँ ब्लो करता है, किस डायरेक्शन में करता है? नॉर्थ टू वेस्ट करता है, नॉर्थ टू साउथ करता है, साउथ टू वेस्ट है या north east to south west. तो इसका सही आंसर है north east to south west आपके रिट्रीटिंग मानसून ब्लो करता है। Which of the following is not a low rainfall region. इनमें से कौन सा आपका लो रेनफॉल रीजन नहीं है? नहीं है ये बताना आपको। The area north of the Himalayas in Kashmir, the leeward side of the Western Ghats, Meghalaya, the area west of the Aravalli range. तो मेघालय वो आपका लो रेनफॉल एरिया नहीं है।
ठीक है? नेक्स्ट है pick the region of tropical rain forest in the map tropical rain forest का एरिया आपको पिक करना है यहाँ पर। A B C D option में बताना है। जैसे आपको यहाँ पर शो किए हुए हैं ना डी एरिया तो ये आपका ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का एरिया है। Tropical deciduous trees usually shed leaves at the beginning of tropical deciduous trees जो होते हैं वो अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, झाड़ देते हैं कब? At the beginning of autumn winter summer monsoon तो समर की बिगिनिंग में शेड कर देते हैं। नेक्स्ट है pine cedar and silver fir are found in pine cedar and silver fir जो पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? Tropical rain forest monsoon forest tidal forest Himalayan forest तो हिमालयन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। The Indian rhinoceros is mainly found in Indian rhinoceros कहाँ पाया जाता है ज़्यादातर? असम, गुजरात, थार डेजर्ट, नीलगिरी हिल्स तो असम में पाया जाता है। The animal shown in the picture is ये जो एनिमल आपको यहाँ पर शो किया गया है वो क्या है? Giant panda, red panda, gaur and black buck है। तो ये आपका रेड पांडा है। तो यहाँ पर यह चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं जिसमें हम करेंगे चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए, सपोर्ट करते रहिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। और जल्दी हम नाइन्थ क्लास का सेशन भी स्टार्ट करने वाले हैं, तो आपको सबसे पहले कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है या आप अपने एल्डर सिस्टर ब्रदर को रिकमेंड कीजिए हमारा चैनल, हम जल्दी उन्हें वीडियोस प्रोवाइड करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.